कक्षा नौ के विद्यार्थियों, मैं आज आप लोगों को आपके कक्षा नौ के सिलेबस के बारे में समझाने का प्रयास करूंगी कि हिंदी कोर्स बी के स्टूडेंट्स, जिसका कोड नंबर है ज़ीरो एट फाइव, थोड़ा समझने का प्रयास कीजिए। इस साल थोड़ा पैटर्न चेंज कर दिया गया है, कहाँ कहाँ चेंज हुआ है और कैसे कैसे पढ़ना है, कौन कौन से पाठ को हटा दिया गया है और किन किन पाठों पर हमें फोकस डालना है इस साल, उसको समझने का प्रयास करते हैं। यहाँ देखिए आप लोगों के सामने इस तरह का पैटर्न आएगा। तो ऊपर आप लोगों को दिखाई दे रहा है कक्षा नौवीं हिंदी कोर्स बी के लिए है ये पाठ्यक्रम विनिर्देशन 2020 और 21 के लिए ये बनाया गया है। तो ये भार बनाया गया है परीक्षा के अंकों के रूप में यहाँ दिखाई दे रहा है आप लोगों को। पहला देखिए प्रश्न आप लोगों को आएगा विषय वस्तु के अंतर्गत। पहला प्रश्न आप लोगों का अपठित गद्यांश आता है, तो यहाँ अपठित गद्यांश ही आएगा, काव्यांश नहीं आएगा। गद्यांश के लिए आपको बहुत छोटे छोटे प्रश्न आएंगे, अति लघुत्तरात्मक प्रश्न आएंगे, है ना, छोटे छोटे प्रश्न आएंगे, तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। इसका कुल भार दस है और इस प्रश्न के लिए भी दस अंक का प्रश्न निर्धारित किया गया है। यहाँ देखिए अपठित गद्यांश जो 100 से 150 शब्दों का रहेगा और आपको यहाँ दिखाई दे रहा है कि दो प्रश्न पूछे जाएंगे एक एक अंक का और चार प्रश्न पूछे जाएंगे दो दो अंक का। तो इस तरह से ये कुल भार दस है इसका। दूसरा प्रश्न आएगा व्याकरण पर आधारित रहेगा भाषा अध्ययन के अंतर्गत, जिसमें आप लोग देख रहे हैं कुल भार यहाँ सोलह दिया है। कुल भार सोलह के अंतर्गत आप लोगों को जो पूछा जाएगा उसमें से है पहला प्रश्न रहेगा शब्द और पद, दो अंक का। ये इस साल आपके सिलेबस में इंट्रोड्यूस किया गया है, पहले ये नहीं था, ये कक्षा दस में था, इस बार कक्षा नौ के लिए दिया गया है। दो अंक का ये प्रश्न आएगा। दूसरा प्रश्न है आपका अनुस्वार और अनुनासिक, ये तो पिछली बार आता था आप लोगों की परीक्षा में, इस बार भी आएगा एक एक अंक का। तीसरा है उपसर्ग और प्रत्यय से संबंधित प्रश्न आएंगे दो दो अंक का, कुल भार इसका चार रहेगा। और चौथा प्रश्न रहेगा शब्द विचार पर रहेगा आपका। शब्द विचार के अंतर्गत एक प्रश्न नया आप लोगों को यहाँ दिया गया है, श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द। मतलब सुनने में एक जैसा शब्द रहेगा पर उसका अर्थ अलग-अलग निकलेगा, उस पर आधारित प्रश्न रहेगा दो अंक का। पर्यायवाची शब्दों पे प्रश्न रहेगा दो अंक का। विलोम पर आधारित रहेगा दो अंक का। इसका कुल भार रहेगा छः।
पांचवा प्रश्न रहेगा, अर्थ की दृष्टि से वाक्य भेद। अर्थ की दृष्टि से वाक्य भेद के अंतर्गत आप लोग को प्रश्न आएंगे, दो अंक का, कुल भार दो रहेगा। अर्थ की दृष्टि से वाक्य भेद आप लोगों को कक्षा नौ के लिए नया इस साल डाला गया है। तो इस तरह से आप लोग देख रहे हैं कि भाषा अध्ययन के अंतर्गत बहुत से प्रश्न नए नए डाले गए हैं। अब आइए यहाँ देखते हैं, तीसरा प्रश्न जो रहेगा वो आपके पाठ्य पुस्तक से संबंधित रहेगा। और पाठ्य पुस्तक में दो पुस्तक है, एक है स्पर्श भाग एक और दूसरा है पूरक पाठ्य पुस्तक जो संचयन भाग एक। तो इस पे आधारित प्रश्न पूछे जाएंगे। इसमें आप लोग देख रहे हैं कि गद्य खंड और काव्य खंड, अर्थात स्पर्श भाग एक के दो खंड हैं। गद्य खंड में कथा कहानी निबंध लेख आते हैं और काव्य खंड में कविता पद वगैरह आते हैं। तो गद्य खंड के अंतर्गत पहला प्रश्न आप लोगों से पूछा जाएगा, आपका गद्य पाठों पे आधारित रहेगा। लघु प्रश्न मतलब छोटे प्रश्न रहेंगे। तीन प्रश्न पूछे जाएंगे और दो अंक के। यहाँ देखिए दूसरा प्रश्न है, वही पाठ्यपुस्तक से निर्धारित पाठों पर आधारित रहेगा, निबंधात्मक प्रश्न रहेगा। ये प्रश्न एक रहेगा, पाँच अंक का रहेगा, पर पर आपको चिंता नहीं करना है, ये विकल्प सहित रहेगा, मतलब ऑप्शनल रहेगा, आपको चूज करना है। तो यहाँ आप लोग देख रहे हैं कि कुल भार इसका ग्यारह यहाँ दिखा रहा है, उसके अंतर्गत पहले प्रश्न के लिए छः अंक और दूसरे प्रश्न के लिए पाँच अंक दिखा रहा है। उसके बाद देखिए यहाँ पे काव्यखंड है। काव्यखंड के अंतर्गत इसका भी कुल भार ग्यारह रहेगा। इसमें काव्यखंड खंड में आपको कविता पर आधारित प्रश्न पूछे जाएंगे, लघु प्रश्न। तीन प्रश्न रहेगा, दो अंक का, कुल भार छः रहेगा। दूसरा प्रश्न है, आपको कविता समझकर निबंधात्मक प्रश्न का उत्तर देना पड़ेगा। ये विकल्प सहित मतलब ऑप्शनल रहेगा, आपको चूज करना, चिंता नहीं करना, आपको चूज करना है, जो आपको आसान लगे या जो समझ में आता है उसको पिकअप करके लिखना है। तो इस तरह से देख रहे हैं आप लोग, छोटे छोटे प्रश्नों के लिए यहाँ छः अंक है और निबंधात्मक प्रश्न के लिए पाँच अंक है, तो कुल भार इसका भी ग्यारह है। अब आगे देखते हैं संचयन भाग एक पर आधारित। यहाँ देखिए दो प्रश्न पूछे जाएंगे इस पर। कहानियाँ जो हैं, कहानियों पर आधारित जो प्रश्न रहेंगे वो दो प्रश्न हैं। विकल्प सहित का मतलब इसमें भी आपको चूज करना है, ऑप्शनल रहेगा। ये छः अंक का रहेगा, दो प्रश्न छः अंक का। उसके बाद यहाँ लेखन है। लेखन में आप लोगों को यहाँ पर जैसे पहले आता था अनुच्छेद लेखन, वैसे ही अनुच्छेद लेखन इस साल भी आएगा, पर अंक जो है यहाँ पर कुल भार यहाँ छः दिखा रहा है।
पर छः पहले नहीं था, पाँच अंक का था, इस साल छः अंक का दिया है। लेखन पे ये छब्बीस अंकों का प्रश्न पूछे जाएंगे। पहला अनुच्छेद के ऊपर पूछा जाएगा। आप लोगों को ध्यान क्या देना है कि यहाँ लिमिटेशन दिया है शब्दों का, कम से कम अस्सी और ज़्यादा से ज़्यादा सौ शब्दों का। तो इस पे आप लोगों को ध्यान देना है और ये भी विकल्प सहित रहेगा, अर्थात आपको चूज़ करना पड़ेगा अनुच्छेद लेखन के लिए। आप आराम से संकेत बिंदुओं के आधार पर आप लिख सकते हैं। अब यहाँ लेखन के अंतर्गत दूसरा प्रश्न जो पूछा जाएगा वो रहेगा पत्र लेखन। पत्र लेखन में दो तरह के पत्र लेखन होते हैं, एक होता है अनौपचारिक, एक होता है औपचारिक। औपचारिक प्रश्न जो है वो कक्षा दस में आते हैं, आप लोगों को कक्षा नौ के लिए अनौपचारिक प्रश्न है। एक ही प्रश्न इसमें आएगा और वो भी विकल्प के साथ रहेगा, पाँच अंक का रहेगा। तीसरा प्रश्न जो पूछा जाएगा लेखन के अंतर्गत वो है संदेश लेखन। संदेश लेखन इस साल नया इंट्रोड्यूस किया है, नया डाला है आप लोगों के कोर्स में। तो पहले ही संदेश लेखन नहीं होता था, विज्ञापन लेखन होता था, इस बार संदेश लेखन दिया है। संदेश लेखन में आप लोगों को शुभकामना, त्योहारों या विशेष अवसरों पर दिए जाने वाले संदेश लिखने होंगे। यहाँ भी लिमिटेशन दे दिया है, तीस, कम से कम तीस और ज़्यादा से ज़्यादा चालीस शब्दों को आपको लिखना होगा। ये पाँच अंक का है, इसमें भी आपको विकल्प देगा चूज़ करने के लिए। चौथा इसमें लेखन में प्रश्न देगा आप लोगों को, देखिए यहाँ पर संवाद लेखन। संवाद लेखन पहले भी कोर्स में था, इस साल भी कोर्स में है, पाँच अंक का है ये। संवाद का मतलब होता है बातचीत, दो व्यक्तियों में या तीन व्यक्तियों में बातचीत लिखना पड़ेगा। वो प्रश्न जैसा रहेगा उसके आधार पे आपको लिखना पड़ेगा। तो पाँच अंक का ये। और यहाँ देखिए आप लोगों को प्रश्न आएगा नारा लेखन। तो नारा लेखन पहले नहीं था, इस साल आप लोगों को नया डाला है, नया इंट्रोड्यूस किया है स्लोगन लेखन, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं स्लोगन। तो जैसे आप लोग की आ, ये स्वतंत्रता दिवस और छब्बीस जनवरी वगैरह में आप लोग जो नारा बोलते हैं, स्लोगन बोलते हैं, वही है, एक दो पंक्तियों का लिखने के लिए आएगा, आप लोगों को विषय दे दिया जाएगा और विषय में विकल्प रहेगा आप लोगों को चूज़ करने के लिए। इसमें भी देखिए लिमिटेशन है, कम से कम बीस शब्दों का और ज़्यादा से ज़्यादा तीस शब्दों का, ये भी पाँच अंक का रहेगा। इस तरह से कुल भार रहेगा लेखन का छब्बीस। तो ये आपका पैटर्न में आएगा। अब यहाँ देखिए अस्सी अंकों का प्रश्न आएगा पैटर्न को ध्यान में रखकर। अब बाकी जो बीस अंक है, ये बीस अंक स्कूल की तरफ से आप लोगों को पूछे जाएंगे, ये स्कूल की तरफ से अंक जाएंगे। इसमें क्या आप लोगों को करना पड़ेगा, इसमें है श्रवण तथा वाचन। श्रवण मतलब सुनना और वाचन मतलब बोलना। तो इस तरह से इस पे आधारित दस अंक का प्रश्न आएगा। दूसरा है परियोजना कार्य, प्रोजेक्ट वर्क वगैरह मिलेगा दस अंक का। तो इस तरह से आप लोगों का सौ अंकों का प्रश्न को हल करना पड़ेगा हिंदी कक्षा नाइन कोर्स बी के लिए। अब देखिए हम लोग आगे देखते हैं कि कौन-कौन पाठों को हटा दिया गया है। जैसे कि आप लोग जानते हैं तीस प्रतिशत पाठों को हटा दिया गया है हमारे पुस्तक से। हमेशा के लिए नहीं हटाया गया है, ये इस साल के लिए कोविड नाइन्टीन को देखते हुए हटाया गया है। तो उनमें से ये देखिए आप लोगों का स्पर्श भाग एक के यहाँ लेखक, कवि और उनके उनकी रचना दिया हुआ है। जैसे यहाँ आपको इस पाठ को नहीं पढ़ना पड़ेगा, धीरंजन मालवे। धीरंजन मालवे का लिखी हुई यहाँ देखिए पाठ जो है वैज्ञानिक चेतना के वाहक चंद्रशेखर वेंकटरामन, ये विज्ञान पर आधारित है, इसको इस साल इस पर प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। रामधारी सिंह दिनकर की लिखी हुई कविता है गीत अगीत, इस पर भी प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। काका कालेलकर की लिखी हुई कीचड़ का काव्य, इस पर भी प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। स्वामी आनंद का लिखा हुआ शुक्र तारे के समान, इसको भी इस साल पाठ से हटा दिया गया है, प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। नज़ीर अकबराबादी की लिखी हुई कविता आदमी नामा, ये भी इस साल नहीं पूछा जाएगा। हरिवंश राय बच्चन की लिखी हुई कविता पर आधारित प्रश्न भी इस साल नहीं आएंगे। अरुण कमल का लिखा हुआ दो कविता है इनकी लिखी हुई, एक है खुशबू रचते हैं हाथ और दूसरा है नए इलाके में। तो खुशबू रचते हुए हाथ तो आएगा, नए इलाके में नहीं आएगा, इस पाठ के पर आधारित प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। तो ये था स्पर्श भाग एक के पाठ, आप लोग इसको मत पढ़िएगा, इसको चिन्ह लगा के रख लीजिए। और यहाँ देखिए है संचयन, संचयन में कहानियाँ हैं, छः कहानियों में से दो कहानी नहीं आएगा। कौन कौन सी कहानी नहीं आएगा? पहला है कल्लू कुमार की ऊना कोटी, दूसरी कहानी है मेरा छोटा सा निजी पुस्तकालय, ये पहले भी हटा दिया गया था, इस साल भी इस कहानी पर आधारित प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे, CBSE इसको हटा दिया है। इस तरह से आप लोग देखिए तीस प्रतिशत पाठ आप लोगों को इस साल सॉल्व नहीं करना पड़ेगा, हल नहीं करना पड़ेगा। तो इसको हटाने के बाद जितना आपका कोर्स है उसको तो पढ़ना ही पड़ेगा और उसको समझने का प्रयास कीजिए, पढ़िए अपने तरीके से, और मैं जितना बताई हूँ उसको सुनकर आप आगे अपना कोर्स तैयार कर सकते हैं।